Hello everyone, I Neha welcome you back on my YouTube channel the learning channel. आज हम इस वीडियो में grade five English NCERT book Marigold की unit 8 का चैप्टर the little bully पढ़ेंगे। सो, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि बुलिंग कहते किसे हैं। जब कोई पर्सन दूसरे पर्सन को इमोशनली, फिजिकली या सोशली हर्ट करे, टीज करे, उसे बुलिंग कहते हैं। आपने अपनी सराउंडिंग में या अपनी क्लासरूम में या अपने स्कूल में ऐसे देखा होगा कि सीनियर्स जूनियर्स को धमका के चले जाते हैं या उनको पुश कर देते हैं या हर्ट कर देते हैं या स्लैप कर देते हैं। This is called bullying. Classroom में भी क्या होता है, जब एकेडमिकली वीक स्टूडेंट्स की आप मजाक उड़ाते हैं या फिजिकली कमजोर बच्चों की आप मजाक उड़ाते हैं, इसको भी बुलिंग कहते हैं। तो बुलिंग ना ही किसी के साथ करनी चाहिए और ना ही एक्सेप्ट करनी चाहिए, ना ही अपने साथ होने देनी चाहिए। यदि आपके साथ ऐसा होता है तो आपको इमीडिएटली अपने पेरेंट्स को, अगर ऐसा स्कूल में हो रहा है तो अपने टीचर्स को आपको बताना चाहिए ताकि उनके खिलाफ स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जा सके। तो ये story the little bully Enid Blyton द्वारा लिखी गई है और वो चैप्टर शुरू होने से पहले आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछती हैं। Do you know of any child who teases others और पुशेज देम अराउंड? तो क्या आप ऐसे किसी बच्चे को जानते हैं जो दूसरों को परेशान करता है, टीज करता है या उनको पुश करते हैं? What would you call such a child? तो आप ऐसे बच्चे को क्या कहेंगे? Read this story and see how Hari a little boy troubles other children. तो आप इस स्टोरी को पढ़िए। इस स्टोरी में एक हरी नाम का करेक्टर है, छोटा बच्चा है जो दूसरे बच्चों को परेशान करता है। सो, चलिए शुरू करते हैं। Once upon a time, not so very long ago, there was a small boy called Hari. कुछ समय पहले की बात है, हरी नाम का एक बॉय था। Although he wasn't very big, he was strong. यद्यपि वो बहुत बड़ा तो नहीं था, लेकिन वो स्ट्रॉन्ग था, अपनी एज के अकॉर्डिंग बहुत स्ट्रॉन्ग था। And he loved to tease all the boys and girls who went to school with him. तो वह अपने साथ स्कूल जाने वाले बॉयज एंड गर्ल्स को टीज करना बहुत पसंद करता था। What he loved to do most was to pinch. उसको सबसे अच्छा दूसरों को पिंच करना, चुंटी काटना लगता था। He could make a big bruise appear in half a second. तो हरी इतनी तेज पिंच करता था कि एक सेकंड से पहले ही बॉडी पर स्पॉट छूट जाता था, निशान पड़ जाता था। ब्रूइज क्या होता है? नील पड़ जाना, निशान पड़ जाना। Another trick he played was pricking people with a pin. और दूसरी तरह से वो कैसे परेशान करता था बच्चों को, लोगों को, पिन चुभोकर।
वो सेफ्टी या ऑलपिन अपने हाथ में ले लेता था और दूसरों को प्रिक करता था। So you can guess how all the children hated him. तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि बच्चे उससे कितनी नफरत करते होंगे, कितना परेशान होंगे। They tried pinching him back but that was no good because he could always pinch harder. तो बच्चे भी उसको रिटर्न में पिंच करते थे, पर उतनी तेजी से नहीं कर पाते थे क्योंकि हरी फिर से उनको और तेजी वाला और हार्ड से पिंच कर दिया करता था। They did not like telling their teacher, और ये बात बच्चे अपनी टीचर को बताना भी पसंद नहीं करते थे, because that was telling tales, क्योंकि ये बातें बनाने वाली बात हो जाती थी, लंबी लंबी कहानियां सुनाने वाली बात हो जाती थी। टीचर को लगता था बच्चे पढ़ना नहीं चाहते, इसलिए रोज रोज नई कहानियां लेकर आते हैं हरी के against. It so happened that the class went for a picnic to the sea side for a whole day. तो एक दिन class का प्लान बना और वो पिकनिक मनाने के लिए पूरे दिन के लिए सी साइड पर गए। सी साइड क्या हुआ? समुद्र के पास का area. All the children were most excited, तो सभी बच्चे बहुत ही एक्साइटेड थे, पूरे जोश में थे। On that day the sun shone bright, तो उस दिन सूरज भी अपनी पूरी चमक में था, बहुत तेज चमक रहा था। And all the children were wild with excitement, और बच्चे भी खूब जोश से भरे हुए थे। They crowded into the train and sat down, तो सभी बच्चे ट्रेन में बैठ गए। But nobody wanted to sit next to Hari because he always pinched, लेकिन हरी के साथ कोई भी बच्चा नहीं बैठना चाहता था। क्यों? क्योंकि वो हमेशा पिंच करता रहता था, दूसरों को चिकोटी काटता रहता था। When they arrived at the seaside, out jumped all the children with a shout of joy. तो जैसे ही वो सी साइड पे पहुंचे, डेस्टिनेशन पे पहुंचे, खुशी के मारे चिल्लाते हुए ट्रेन से नीचे उतरे। Down to the sand they raced, तो समुद्र के किनारे एक, रेत होती है ना, तो जहां पर उन्हें रेत दिखी वो सभी जैसे ही उतरे और वो उस एरिया में भागने लगे। Hand in hand, but nobody took Hari's hand, तो सभी फ्रेंड्स जो थे वो एक दूसरे का हाथ पकड़कर उस रेतीले एरिया में भागे, लेकिन हरी का हाथ किसी ने भी नहीं पकड़ा। Nobody went near him, और ना ही उसके कोई पास में गया। हरी वॉज एंग्री। अब ऐसा देखकर हरी को गुस्सा आ गया कि उसके साथ कोई भी अकम्पनी नहीं कर रहा है। He went to a sandy corner near a rocky pool and sat down by himself.
हरी रॉकी पूल के पास में सैंडी कॉर्नर जो था वहां जाके अकेला बैठ गया। He took out his lunch and looked at it. तो उसने अपना लंच बॉक्स निकाला और उसको देखने लगा। It was a good lunch. तो हरी की मम्मा ने एक अच्छा लंच पैक करके दिया था। There were two hard boiled eggs, six jam sandwiches, three pieces of bread and butter, a ginger cake and a bar of chocolate. तो लंच बॉक्स में तो बहुत अच्छी अच्छी डिशेस पैक करके दी थी हरी की मम्मा ने। दो बॉइल्ड एग्स थे, सिक्स जैम सैंडविचेस थे, थ्री पीस ब्रेड बटर के थे, एक जिंजर केक था और एक चॉकलेट थी। He would eat it all by himself. He would not offer anything to anyone. क्योंकि हरी सबसे गुस्सा था इसलिए वो सारा खुद ही खाने वाला था। वह किसी को भी कुछ ऑफर होता है गिव देना नहीं देगा, है ना, क्योंकि वो नाराज था तो उसने डिसाइड किया कि मैं ये सारा लंच अकेले खा जाऊंगा। Just as he was beginning on the eggs he heard a hoarse voice near him. तो जैसे ही वो स्टार्ट कर रहा था अपना लंच, एग्स से शुरुआत कर रहा था, तो उसने एक भारी भरकम आवाज सुनी। Good morning, I am so pleased to meet a boy like you. तो साउंड आया, गुड मॉर्निंग, मैं आप जैसे बॉय से मिलकर बहुत खुश हूँ। Hari turned around and stared in fright. तो हरी ने डर के मारे इधर उधर देखा। Whatever you do you think he saw. तो वो डर के मारे ये देख रहा था कि आवाज आई कहाँ से। उसने हर चीज देख ली आसपास की। Hari saw monster crab walking sideways out of the pool. तो हरी को एक मॉन्स्टर क्रैब दिखाई दिया, पूल से आता हुआ दिखाई दिया, पूल के साइडवेज से आता हुआ एक मॉन्स्टर क्रैब, बहुत बड़ा दानव केकड़ा दिखाई दिया। His eyes were on the ends of short stalks and he looked most queer. तो जो क्रैब था उसकी आईज जो थी वो छोटे जो स्टॉक्स होते हैं यानी कि मेन स्टेम होते हैं एंटीना टाइप, वहां पर उसकी आंखें थी और वो बहुत ही अनयूजुअल दिखाई दे रहा था, स्ट्रेंज दिख रहा था। He held out his front claw to Hari. तो उसने अपना जो पहला फ्रंट वाला पंजा था, क्लॉ था, वो हरी की तरफ किया। Hari put out his hand to shake the crab's claw. तो हरी ने भी अपना हाथ क्लॉ जो क्रैब है उसकी तरफ बढ़ाया हैंड शेक करने के लिए। But to his surprise and anger the crab opened his pincers and nipped his hand so hard that the little boy yelled. But surprisingly crab ने क्या किया, क्रैब ने अपने जो ग्रिप टूल था यानी कि जो पंजा था उसको खोला, क्लॉ जो था ना उसको ओपन करा और उसमें हरी का हाथ ले लिया, हाथ प्रेस कर दिया। तो हरी को बहुत पेन हुआ और वो बहुत जोरों से चिल्लाया।
Here is my good cousin, said the crab pleasantly. तो क्रैब ने खुश होकर बोला कि मेरा कज़न भी आ गया, देखो। And to Hari's horror he saw a large sandy lobster crawling heavily out of the pool. तो ऑलरेडी हरी डरा हुआ था, सहमे हुए हरी ने देखा कि एक बहुत बड़ा लॉबस्टर तेजी से पूल से बाहर निकल के उसकी तरफ ही आ रहा है। Before the little boy could stop him, the lobster took his hand in his great pincer like claws and pinched it so hard that Hari yelled in pain. तो हरी कुछ कर पाता, अपने आप को बचा पाता, इससे पहले ही लॉबस्टर ने अपने पिंसर लाइक क्लॉज में, यानी कि ग्रिपिंग टूल लाइक पंजों में हरी के हाथ को पकड़ लिया और उसको पिंच कर दिया, और इतनी जोरों से उसको पिंच करा कि हरी पेन में जोरों से चिल्लाया। And he stared at the pool in surprise, for out came sandy colored shrimps and prawns, more crabs and another large lobster, and they pricked Hari till he was soon black and blue with their pinching. तो क्या हुआ, हरी ऑलरेडी ही परेशान था लॉबस्टर से और क्रैब के पेन से जो उसको वो पिंचिंग कर रहे थे। इतने में ही हरी ने सरप्राइजिंगली जब पूल की तरफ देखा तो उसको बाहर आते हुए श्रिम्प्स दिखाई दिए, प्रॉन्स दिखाई दिए और भी बहुत सारे क्रैब्स और एक और बड़ा सा लॉबस्टर आता हुआ दिखाई दिया। एंड they pricked हरी, और उन्होंने हरी को प्रिक कर दिया, चुभन दी, पिंचिंग करी, और हरी जल्दी ही ब्लैक एंड ब्लू पड़ गया जख्मों से, उनकी पिंचिंग से। Don't you like it, said all the creatures in surprise. तो सभी सी क्रीचर्स ने सरप्राइजिंगली हरी से पूछा कि क्या तुम्हें ये सब अच्छा नहीं लगा? Why, we were told you would love to see us because you were a champion pincer and pricker yourself. तो तुम्हें शायद ये अच्छा नहीं लगा, पर हमें तो ये पता था कि तुम ऑलरेडी एक पिंसर और प्रिकर चैंपियन हो, तो तुम्हें हमसे मिलकर अच्छा लगेगा। Come come join in fun. तो ये सब क्या कर रहे थे, हरी का मजाक उड़ा रहे थे, है ना, फन कर रहे थे, तो इसलिए बोलते हैं कि आओ हमारे साथ तुम मस्ती करो। Hari leapt to his feet crying loudly. तो हरी जोरों से चिल्लाता हुआ अपने पैरों पे उछला। His lunch rolled into the pool. And उसका जो लंच था, उसके हाथ में जो लंच बॉक्स था, वो उसके हाथ से छूट कर पूल में चला गया। And when the crabs and lobster saw it, they ran to it and began to feast eagerly. तो जब सभी सी क्रीचर्स ने, लॉबस्टर और क्रैब्स ने देखा कि लंच पूल में है, तो वो दौड़े और लंच को इंजॉय करने लगे, खाने लगे। Hari saw that they had forgotten him for a time. तो हरी को रियलाइज़ हुआ कि वो अब लंच एंजॉय कर रहे हैं और वो हरी को भूल गए हैं कुछ टाइम के लिए, इसलिए and he turn and ran for his life, इसलिए वो वहाँ से मुड़ा और अपनी जान बचाने के लिए भागा। Tears streaming down his cheeks, तो वो रो रहा था तो उसके जो आंसू हैं उसके गालों को भिगो रहे थे, गालों तक आ गए थे। They only did to me what I keep doing to other children, he thought. तो हरी यहाँ पर सोच रहा है, रियलाइज़ कर रहा है कि सी क्रीचर्स ने मेरे साथ वही किया जो मैं बाकी बच्चों के साथ करता था। बट हाउ इट हर्ट, लेकिन ये तो बहुत पेनफुल है, ये तो बहुत दुखदाई है। And how I hated those crabs and lobster, I suppose the other children hate me too. तो हरी यहाँ पे कम्प्लीटली रियलाइज़ कर रहा है मुझे इतना हर्ट हो रहा है और मैं क्रैब्स और लॉबस्टर को हेट कर रहा हूँ, मुझे उनसे नफरत हो रही है। तो सिमिलरली जब मैं बाकी बच्चों के साथ ऐसा करता हूँगा तो वो भी मुझे ज़रूर हेट करते होंगे। Well I jolly well shall not pinch or prick any more. तो यहाँ पर हरी अपने आप को चेंज करने का डिसाइड कर रहा है और वो ये डिसीज़न ले रहा है कि वो आगे पिंचिंग और प्रिकिंग नहीं करेगा।